जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Anurag reviews and tech में। दोस्तों आज मैं आपके लिए review करूंगा टीवीएस की जुपिटर, जो एक बहुत ही फेमस स्कूटी है उसके उसका, और ये bs6 मॉडल है, ये स्टैंडर्ड मॉडल है, जो बेस मॉडल आता है इसका, वो फुल्ली एलईडी लाइट अब इसमें आपको मिलेगी। इसके अलावा क्या क्या changes है भी मैं आपको बताऊंगा, mileage वगैरह के बारे में आपसे बात करेंगे। और जल्दी से आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप उसको लाइक ज़रूर करें। दोस्तों ज़्यादा कुछ खास बदलाव नहीं किए गए हैं, जो जो बदलाव किए गए हैं वो बता देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं इसमें फुल्ली एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, यहाँ पर स्पेस दिया गया है, काफ़ी प्रैक्टिकल स्पेस है, यहाँ पर आप मोबाइल वगैरह रख सकते हैं और चार्जिंग पोर्ट भी लगवा सकते हैं। अभी यहाँ पर पहले यहाँ पर चौक होती थी वो हटा दी गई है। सबसे बड़ा चेंज है वो है फ्यूल इंजेक्शन अब इसमें आ चुका है। पावर फिगर्स वही है लगभग, ज़्यादा कुछ बदलाव उसमें नहीं किया गया है। इसके अलावा एक्सटर्नल फ्यूल फिलर कैप ऐसे की ऐसी दी है जैसे पहले दे रखी थी। अब ये bs6 नॉर्म्स के साथ में आता है स्कूटर। और इसके अलावा जो स्टोरेज की बात है तो आ, स्पेस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर स्पेस ऐसा ही है, काफ़ी अच्छा स्पेस है, काफ़ी ठीक ठाक स्पेस है यहाँ पर आगे की तरफ। और अगर मैं बात करूँ अंडर सीट स्टोरेज की, तो अब अंडर सीट स्टोरेज को बढ़ा दिया गया है। अब अंडर सीट स्टोरेज है इसकी ट्वेंटी वन पॉइंट एट लीटर्स की। तो ऐसे आप अगर घुमाएंगे चाबी को तो ये खुल जाती है सीट, और ये अब बढ़ा दी गई है स्पेस, तो ये बहुत बढ़िया बात है। इसके अलावा मैं आपको एक बात और बता दूं कि अब इसमें जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो भी छः लीटर की कर दी गई है, तो ये भी अच्छी बात है। ये एक आपका फ्यूल इंजेक्शन कैसी हेल्थ है उसके चेक करने के लिए जो आप रेड बटन सा देख रहे हैं यहाँ पर ये दिया गया है। दोस्तों इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि आपका जो mileage है इसका स्कूटर का जो मैंने चेक किया है, तो मैंने जो चेक किया उसमें इसका mileage मुझे 53 किलोमीटर पर लीटर का मिला है। मिक्स कंडीशन में मैंने इसका mileage चेक किया। top speed की अगर मैं बात करूँ तो ज़्यादा top speed पर ये परफॉर्मेंस अच्छा नहीं देता, लेकिन 85 किलोमीटर पर आवर तक की top speed मैंने इससे अचीव करी। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि 60 टू 65 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर ही आप इसको चलाएं। दोस्तों अगर आप ऑन रोड कीमत की बात करें तो ये आपको 73,000 का ऑन रोड कीमत पे आपको मिलेगा। इसके बाद आप सुनिए इसकी एग्जॉस्ट की साउंड। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, टेक केयर।